दोस्तो आज किस वीडियो में हम जानेंगे कि Utec के अंदर अपनी ID अफज्डेट कैसे करें, उसके लिए क्या-क्या प्रोसेस है और सबसे ज्यादा जरूरी क्या है और कितना पैसा लगता है दोस्तों यूटेक के अंदर ID अफग्रेट करने के लिए दोस्तों केवल 590 रुपया लगता है जो कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं और इसमें pen card लगाना होता है यहाँ पे click करके profile में जा करके pen card लगा लेना होता है या pen card हम नहीं लगाएं तो इन में से हम किसी पे भी click करेंगे तो pen card लगाने का option आ जाएगा और उस पी click करके हम pen card अपना सबसे पहले में लगा लेना चाहिए दोस्तों अब चुकि ID हमें अफग्रेट करना है उसके लिए 590 रुपया चाहिए तो पहला तरीका यह है कि हम यहां से add money कर लें 590 रुपया हम add money कर लें और add money करने का पूरा प्रोसेस है इस वीडियो के description में link में दिया गया है आप जरूर देख लिएना तभी add money करना बिना देखे आप उस वीडियो को बिना देखे add money नहीं कर लिएगा उसके बाद पहला प्रोसेस होगे add money खुछ से करना वीडियो देखके दूसरा प्रोसेस यह है कि दोस्तों हम अपलाइन के phone पे Google पे में payment डाल दें और हमारी अपलाइन हमारे account में उतना पैसा इदर डाल देगा यह भी प्रोसेस है दोस्तों जैसे कि हमने इस वीडियो में किया है इन्होंने क्या किया है दोस्तों जिनकी ID में green कर रहा हूँ इन्होंने हमारे account में 590 रुपया डाला है और मैंने इनके यूटेग में 590 रुपया wallet में डाल दिया है आए दोस्त आप देखें यह 590 रुपया मैंने इनके wallet में डाला हुआ अब इस 590 से सर को सर की ID में green कर रहा हूँ कैसे green होगा इसकी पूरी details और process समझे यहाँ जो यह 590 लिखा है मुझे यहीं पे click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम ebook लेकर के भी हमारा ID अपग्रेड हो जाएगा fashion cloth भी लेकर के जानि decent blazer लेकर के भी हम अपनी ID अपग्रेड कर सकते हैं अगर हम ebook ले रहे हैं तो यहाँ पे हमारा 590 रुपय लगेगा और जिसमें हमें 500 business volume मिल जाएगा और हमारी ID ग्रीन हो जाएगी यहाँ भी 500 business volume मिलेगा लेकिन इसमें जो कीमत लगेगी वो लगेगा 999 ठीक है दोस्त तो कम पैसा इसमें लग रहा है हम QL ID अपग्रेड करना है 590 रुपया ही इस ID में है तो इसलिए हम e-book ले रहे हैं e-book पे चले जाएंगे English e-book फिर यहाँ e-book पे किलिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों फटा-फट में आपको बता रहा हूँ आप देखेगा यहाँ buy now का option आ रहा है यहाँ buy now पे किलिक कर देंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप समझना है कि place order का एक option आ रहा है यहाँ पे जा करके हमें अपना address submit कर लेना है place order पे जब हम जाएंगे तो इस type से आप सनाएगा यहाँ पे अपने गाउं का नाम अपने नजदी की area का नाम, अपना city, state, area pin code, अपना email और contact number भर लेना है तो हमने पूरा detail भर लिया है जब पूरा detail आप भर लें और save हो जाए तो उसके बाद दोस्तों हमें back वाली बटन से दो बार back करना होता है दो बार मैंने back कर दिया देखिए अब यहाँ पर देखो मेरा पूरा details आप लेड़ी यहाँ पर fill up मैंने कर दिया है पूरा हमारा address इदर भरा हुआ है अब के वाल हमें 590 रुपे पर click करके और इस ID को upgrade कर देना है बस तो दोस्त मैंने 590 पर click कर दिया है अब यहाँ से हम click करेंगे you tag wallet और pay करेंगे मुझे cable transaction password डालना है transaction password यहाँ पर मैं फिलिप कर दे रहा हूँ और उसके बाद यह ID proceed हो जाएगा यानि ID activate हो जाएगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने समझा पूरा process ID upgrade करने का जैसे हमें admin करना है उसके लिए हमें description में link दिया गया है उसके चले जाना है देखना है और यहाँ फिर हम applying से 590 रुपया ले करके और अपनी ID upgrade कर सकते हैं उनके phone पे Google पे में डालके तो पूरी वीडियो के मात्यम से हमें समझ में आ गया ID upgrade करने का पूरा process आप देख सकते हैं सात्यों यहाँ build generated successfully ID upgrade हो चुका है ID upgrade होते ही दोस्तों हमारी ID में जो option आता था 590 का ebook का वो option नहीं आता है उपर वाले slide में तो आप देखेगा उपर वाले slide में दोस्तों हमारा इदर 590 का option नहीं आ रहा है आप देखेगे जानि यह ID already तुरंत अभी आपके सामने upgrade हुई है तो आप भी अपने पूरे टीम में सभी सात्यों तर्क इस वीडियो को share करिएगा जिससे कि सभी को ID green करने का सही तरीका, सही प्रोसेस, सही टाइम पर मिल पाए, thank you for watching this video, thank you very much